Hello everyone, welcome to my channel codestorywithMIK. तो आज अपने Leetcode EASYYYY के Playlist का वीडियो नंबर 36 करने जा रहे हैं। Leetcode number 506। ओके, easy marked है, काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, बस प्रैक्टिस के लिए काफ़ी अच्छा है। You are given an integer array score of size n where score I is the score of the ith athlete athlete. ठीक है, ith athlete का स्कोर अगर आपको जानना हो तो वो स्कोर आई में प्रेजेंट होगा। ठीक है, athlete in a competition, all the scores are guaranteed to be unique. ठीक है, सारे स्कोर्स जो दे रखे हैं वो यूनिक होंगे। The athletes are placed based on their scores where the first place athlete has the highest score, second place has the second highest and so on. The placement of each athlete determines their rank. First place को गोल्ड मेडल मिलेगा, सेकंड प्लेस को सिल्वर, थर्ड प्लेस को ब्रोंज, और उनके बाद वालों को ना for fourth place to nth place their rank is their placement number. जैसे मान लेते हैं किसी का प्लेसमेंट नंबर एक्स था तो रैंक में एक्स डाल देंगे उसके। ठीक है, return an array answer of size n where answer I is the rank of the ith athlete athlete. ठीक है, जैसे यहाँ पर देखो मैंने रिजल्ट अभी हटा दिया है, हम देखेंगे कि रिजल्ट कैसे बनाए गए हैं इसका। इसने क्या बोला कि जो आपका रिजल्ट होगा आंसर आई, उसका भी साइज़ इतना ही होगा, क्योंकि देखो हमारे पास पाँच एथलीट है तो ये भी हमारा पाँच ही होगा। तो इसका इंडेक्सिंग कर देता हूँ, ज़ीरो वन टू थ्री फोर। ठीक है, अब देखते हैं ज़ीरोथ वाले एथलीट का कितना रैंक होना चाहिए। ठीक है, तो उसके लिए मुझे ज़ीरोथ वाले एथलीट का स्कोर चाहिए, तो ज़ीरोथ वाले एथलीट का स्कोर है टेन, बट अभी मुझे पता ही नहीं है ना कि कितना ये हाईएस्ट स्कोर है या सेकंड हाईएस्ट स्कोर है या थर्ड हाईएस्ट है या क्या है। ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि टेन जो है ना वो हाईएस्ट स्कोर है, नाइन जो है वो सेकंड हाईएस्ट स्कोर है, एट जो है वो थर्ड हाईएस्ट स्कोर है। ठीक है, उसके बाद फोर्थ हाईएस्ट कौन सा है, चार है, उसके बाद तीन है। ओके, तो अब एक काम करते हैं, जीरोथ वाले एथलीट का स्कोर देखते हैं, दस है, क्या ये हाईएस्ट है? यस, ये हाईएस्ट है। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए, गोल्ड मेडल होना चाहिए। तो यहाँ पर गोल्ड मेडल लिखेंगे, मैं शॉर्टकट में जीएम लिख दे रहा हूँ, गोल्ड मेडल। ठीक है, अब आते हैं फर्स्ट वाले एथलीट पे। फर्स्ट वाले एथलीट का आंसर निकाल रहे हैं, तो इसका स्कोर कितना है, थ्री है। तो थ्री देख रहे हो, एक दो तीन, फिफ्थ हाईएस्ट है। थ्री जो है वो फिफ्थ हाईएस्ट है। फर्स्ट हाईएस्ट ये था, second third fourth, fifth highest है। तो ये जो फर्स्ट एथलीट है जिसका स्कोर तीन है, उसका रैंक पाँच होगा। ठीक है, क्वेश्चन में दे रखा है फर्स्ट सेकंड और थर्ड वाले बंदे का रैंक में गोल्ड मेडल, सिल्वर मेडल और ब्रॉन्ज मेडल लिखेंगे। बाकी रिमेनिंग का जो भी इनका स्कोर है वही, वो जो उसके स्कोर का जो भी पोजीशन है वही लिख देंगे। जैसे फिफ्थ रैंक में था ये। ठीक है, अब यहाँ पर आते हैं, ये एट जो है देखो ये second high sorry third highest number है, ये रहा यहाँ पर देखो। तो इसका मतलब सेकंड वाला जो एथलीट है ना, सेकंड वाला जो एथलीट है उसका जो स्कोर है वो थर्ड हाईएस्ट है। थर्ड हाईएस्ट को क्या मिलने वाला है? ब्रॉन्ज मेडल मिलने वाला है। तो यहाँ पर हम ब्रॉन्ज मेडल लिख देते हैं, ठीक है। अब आते हैं थर्ड वाले एथलीट में, थर्ड वाला एथलीट, ठीक है। थर्ड वाले एथलीट का स्कोर कितना है? नाइन है, और ये सेकंड हाईएस्ट है। सेकंड हाईएस्ट को क्या मिलने वाला था? सिल्वर मेडल मिलने वाला था, ठीक है। अब आ गए हम लोग फोर्थ वाले एथलीट के पास। फोर्थ वाले एथलीट का स्कोर देखो कितना है, फोर है, और फोर जो है वो फोर्थ हाईएस्ट नंबर है। तो यहाँ पर हम फोर्थ रैंक पे डालेंगे इस प्लेयर को, ठीक है। तो यहाँ पर जो इंडेक्स है ना वो प्लेयर को, एथलीट को डिफाइन कर रहा है कि ये जीरोथ वाला एथलीट है, ये फर्स्ट वाला एथलीट है, सेकंड वाला एथलीट है, थर्ड वाला, फोर्थ वाला, ठीक है। और हर एथलीट का स्कोर आपको यहाँ पर पता है, है ना। आपको बस ये पता करना था कि first highest, second highest, third highest कौन है, ठीक है। बाकी जो रिमेनिंग है उनका जितना वह रैंक है स्कोर के हिसाब से उतना आपको स्ट्रिंग में लिख देना है। देखो फिर से मैं यहाँ पर एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ, ये जो फर्स्ट वाला एथलीट है, फर्स्ट इंडेक्स वाला एथलीट है, इसका स्कोर जो है ये देख रहे हो फिफ्थ हाईएस्ट था, एक दो तीन चार, फिफ्थ हाईएस्ट था, फिफ्थ रैंक पर था, इसलिए यहाँ पर फाइव लिख दिया हमने, फिफ्थ रैंक, ठीक है। काफ़ी सिंपल सा प्रॉब्लम अगर देखा जाए तो, तो बहुत सिंपल सा अप्रोच भी होगा इसका। अगर आप नोटिस करो तो आपको जानना क्या है, आपको बस यही तो जानना है कि पहले तो रिजल्ट अरे बना लेते हैं यहाँ पर, ज़ीरो वन टू थ्री फोर, हर एथलीट का इंडेक्सिंग कर दिया मैंने। अब आपको यही बताना ना कि ये वाला एथलीट, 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 इन सब का रैंक क्या है, वही आपका रिजल्ट होगा, ठीक है। यही तो बताना है। तो उसके लिए आपको क्या जानना पड़ेगा कि ये जो एथलीट है, एथलीट नंबर ज़ीरो, उसका जो स्कोर है वो कितने में रैंक पर आएगा। तो ऑब्वियस सी बात है आपको सॉर्टिंग करना पड़ेगा, तभी आप बता पाओगे कि भाई ये बंदा कौन से रैंक पे है, ये कौन से रैंक पे है, है ना। तो इसको अगर आप सॉर्ट कर देते हो, इसको अगर आप मान लेते हैं सॉर्ट कर दिया आपने, डिसेंडिंग में करो या असेंडिंग में करो, डिसेंडिंग में ही कर देते हैं क्योंकि मुझे हाईएस्ट स्कोर चाहिए तो डिसेंडिंग में कर देते हैं। ये टेन हो गया, नाइन हो गया, एट हो गया, फोर हो गया, थ्री हो गया, ठीक है। तो स्कोर को हमने डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर दिया। अब एक चीज़ ध्यान दो, हाईएस्ट स्कोर कौन सा दिख रहा है, टेन दिख रहा है, सेकंड हाईएस्ट स्कोर दिख रहा है नाइन, बट ये तो दिख रहा है, बट मुझे ये थोड़ी पता कि ये जो, ये जैसे इसको देखो नाइन जो है ये किस प्लेयर का, ये किस एथलीट का स्कोर था, ये तो लॉस्ट हो गया ना क्योंकि आपने सॉर्ट कर दिया, है ना। ये जो नाइन स्कोर था ये प्लेयर नंबर थर्ड का स्कोर था, एथलीट नंबर थर्ड का, बट ये तो आपने सॉर्टिंग की वजह से आपने उस इंडेक्स को लॉस्ट कर दिया, उस इन्फॉर्मेशन को लॉस्ट कर दिया। तो हमें पता है इन्फॉर्मे उसको भी स्टोर कर लेना चाहिए था। तो मैं क्या करूँगा, या तो आप मैप में स्टोर कर लो क्योंकि सारे स्कोर्स यूनिक है ना, तो आप मैप में स्टोर कर लो कि भाई दस जो है ना वो प्लेयर नंबर, एथलीट नंबर ज़ीरो का स्कोर था, थ्री जो है ना एथलीट नंबर वन का स्कोर था, ये रहा थ्री। फिर एट जो है वो एथलीट नंबर टू का था, नाइन जो है वो एथलीट नंबर थ्री का था, फोर जो है एथलीट नंबर फोर का था। ठीक है, ये इन्फॉर्मेशन अब आपने स्टोर कर ली। अब आप इसको सॉर्ट करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको सॉर्ट कर लो टेन नाइन एट फोर थ्री। ठीक है, अब एक चीज़ ध्यान दो, सबसे पहला वाला जो स्कोर है वो बड़ा है, टेन है, है ना। तो हम देख लेंगे टेन कौन से एथलीट का था, जीरोथ एथलीट का स्कोर था। तो मैं जीरोथ इंडेक्स पर जाऊंगा, जीरोथ एथलीट के पास जाऊंगा रिजल्ट में, और वहाँ पर गोल्ड मेडल लिख दूंगा। ठीक है, उसके बाद देखते हैं सेकंड हाईएस्ट नंबर किसका है, नाइन है। अब मैं मैप में चेक करूंगा कि भाई नाइन जो है वो किसका स्कोर था, थर्ड वाले का था, थर्ड वाले एथलीट का था। तो देखो मैं थर्ड वाले एथलीट के पास गया और बोला भाई तुम सेकंड रैंक पर हो, तुमको मिलेगा सिल्वर मेडल। ठीक है, उसके बाद मैं आया एट पर, है ना, तो एट थर्ड नंबर पर है, ऑब्वियस सी बात है। ठीक है, उसको ब्रॉन्ज मेडल मिलना है, बट एट जो स्कोर है वो किस एथलीट का था, एथलीट नंबर टू का था, राइट। तो मैं इंडेक्स नंबर टू पे जाऊंगा, उसको बोल दूंगा कि भाई तुझे ब्रॉन्ज मेडल मिल रहा है। ठीक है, तो एक तरीका ये हो गया कि आप मैप की मदद से कर सकते हो, मैप में स्टोर कर लिया आपने। ठीक है, दूसरा तरीका ये हो सकता था कि आप एक और एक नया अरे बनाओ, वहाँ पर हर एक बंदे का, हर एक प्लेयर का स्कोर के साथ साथ उसका इंडेक्स भी लिख दो। टेन जो है इंडेक्स मतलब कौन सा एथलीट का वो स्कोर है। ठीक है, जैसे थ्री जो है एथलीट नंबर वन का स्कोर था, एट जो है एथलीट नंबर टू का स्कोर था, नाइन जो है एथलीट नंबर थ्री का स्कोर था, और फोर जो है वो एथलीट नंबर फोर का स्कोर था, है ना। देख रहे हो, इंडेक्स भी लिख दिया साथ ही साथ, एथलीट का नंबर भी लिख दिया हमने। अब आप इसको सॉर्ट कर दो बेस्ड ऑन दी स्कोर. ये जो स्कोर दिख रहा है ना टेन थ्री एट, उसके बेसिस पे इसको, इस अरे को सॉर्ट कर दो। ठीक है, तो देखो यहाँ पर सॉर्ट कर दो, यहाँ पर sort begin of array, end of array. अगर आप इसको करना चाहते हो डिसेंडिंग ऑर्डर में तो ग्रेटर इंट लिख दोगे ना, ग्रेटर इंट, तो ये इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर देगा और बाय डिफ़ॉल्ट ये पहले पैरामीटर के बेसिस पे सॉर्ट करेगा। पहले पैरामीटर देख रहे हो, दो दो वैल्यू है हर एक एंट्री में, दो वैल्यूज़ है। पहला वैल्यू ये है जो कि स्कोर है, दूसरा वैल्यू क्या है, एथलीट का नंबर है, कौन सा एथलीट है। तो बाय डिफ़ॉल्ट पहला वाला जो पैरामीटर है ना, इसे स्कोर के बेसिस पे डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट हो जाएगा। तो अगर सॉर्ट करेंगे तो देखो क्या हो जाएगा, टेन सबसे पहले आएगा, उसके बाद नाइन आएगा, उसके बाद एट आएगा, उसके बाद फोर आएगा, उसके बाद थ्री आएगा। ठीक है, zero one two three four. Okay, अब देखो यहाँ पर, अब तो बहुत सिंपल हो गया, आप अपना रिजल्ट अरे यहाँ पर बना लो।
रिजल्ट का भी साइज़ वही होगा, 0 1 2 3 4। ओके, अब आप, अ, सिंस ये सॉर्टेड है, आप पहले वाले पर गए, ठीक है, ये हाईएस्ट बंदा है, हाईएस्ट स्कोर वाला बंदा है, ये जीरोथ है, है ना, जीरोथ इंडेक्स, जीरोथ होता है एथलीट है, तो यहाँ पर गोल्ड मेडल लिख दो जीरोथ इंडेक्स पे। ये थर्ड इंडेक्स पर आप गए, वहाँ पर सिल्वर मेडल लिख दो। सेकंड इंडेक्स पर गए, वहाँ ब्रॉन्ज मेडल लिख दो। उसके बाद फोर्थ इंडेक्स पर गए, वहाँ पर इसका, इसका, इसका रैंक कितना होगा, सिंस ये चौथेवें पोजीशन पर आ रहा है, पहला पोजीशन, दूसरा पोजीशन, तीसरा पोजीशन, चौथा पोजीशन, मतलब इंडेक्स का जो भी वैल्यू होगा उसके में प्लस वन कर दो, तो चौथा पोजीशन पर आया तो यहाँ पर 4 लिख दूंगा मैं, ठीक है। यहाँ पर आओ, ये पाँचवें पोजीशन पर आ रहा है, ठीक है, कौन सा एथलीट है, एथलीट नंबर 1 है, तो मैं एथलीट नंबर 1 के पास गया और यहाँ पर 5 लिख दिया कि भाई तेरा रैंक है ना फिफ्थ है, ठीक है। क्योंकि देखो हमने जब सॉर्ट किया इस अरे को तो बेस्ड ऑन दी स्कोर ये सॉर्ट हो गया, ये बंदा फर्स्ट था, ये बंदा सेकंड था, ये बंदा थर्ड आया, ये बंदा फोर्थ आया, ये बंदा फिफ्थ आया, ठीक है। तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड वाले को गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज दे दिया मैंने। फर्स्ट किसको आया, जीरोथ प्लेयर को, सेकंड थर्ड प्लेयर को, और थर्ड पोजीशन यानी कि ब्रॉन्ज मेडल सेकंड प्लेयर को मिला, ये रहा इसको, ठीक है। बाकी जो प्लेयर्स थे उनको फोर्थ, उनको जो उनका रैंक है वही लिख दिया स्ट्रिंग बनाकर, ठीक है। ये सारे स्ट्रिंग होने चाहिए, ठीक है, वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग हम रिटर्न करेंगे। यहाँ तक क्लियर है। तो दो तरीके हैं, एक तो मैप के थ्रू कर लिया मैंने, या तो एक अरे बना लिया जिसमें इंडेक्स भी स्टोर कर लिया, हर नंबर का इंडेक्स क्या है, हर स्कोर का इंडेक्स क्या है, मतलब किस एथलीट का, अ, वो स्कोर है। यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है। तो अब आते हैं, अब देखो अपने अप्रोच 2 पर, ठीक है। देखो अप्रोच 2 बहुत सिंपल है। हाँ, यहाँ पर अप्रोच 1 में हमने क्या किया था, सॉर्ट कर दिया था ना, इंडेक्स स्टोर कर दिया साथ में स्कोर के साथ और उसको सॉर्ट कर दिया था। तो हम सॉर्ट ना करके हीप में भी तो डाल सकते हैं, मैक्स हीप में डाल दो। तो मैक्स हीप में डालोगे तो ऑब्वियस है आपको फ़ायदा क्या होगा कि हमेशा टॉप पर आपको मैक्सिमम स्कोर वाला बंदा मिलेगा, ठीक है। तो इस बार हीप में हम पता क्या डालेंगे, जो स्कोर है, जैसे अभी मान लेते हैं मैंने इसको देखा, इसका स्कोर 10 है और किस एथलीट का है, जीरोथ वाले एथलीट का है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर 0 डाल दूंगा, ठीक है। उसके बाद, अ, 3 है तो 3 डाला और ये किसका है, एथलीट नंबर 1 का है। उसके बाद 8 आया, ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है 8 सेकंड हाईएस्ट है, तो ये टेन कॉमा ज़ीरो ऊपर आ जाएगा। उसके बाद आ जाएगा एट कॉमा टू, उसके बाद आ जाएगा नीचे थ्री कॉमा वन आ जाएगा, क्योंकि देखो मैक्स हीप है तो मैक्सिमम स्कोर ऊपर आएगा, सेकंड हाईएस्ट यहाँ, थर्ड हाईएस्ट यहाँ पर, ठीक है। ओके, ये हो गया, ये हो गया। उसके बाद 9 आ गया, ठीक है। तो 9 जब आया तो ऑब्वियस सी बात है टेन कॉमा ज़ीरो यहाँ आ जाएगा, उसके बाद आ जाएगा नाइन कॉमा, इंडेक्स क्या है 9 का, 3 है, थर्ड वाला एथलीट का स्कोर है। अब आया 4, ठीक है, तो 4 है तो ऑब्वियस बात है वो सेकंड यहाँ पर आएगा, 4 कॉमा कौन से प्लेयर का, 4 का है।
ठीक है, नीचे सबसे नीचे आ जाएगा थ्री कॉमा वन। तो आपने हीप में डाल दिया आराम से। इसमें कितना टाइम लगा आपको, एन लॉग एन टाइम लगा होगा, ठीक है, क्योंकि हीप में पुश करने पे लॉग एन ऑपरेशन लगता है और कितने एलिमेंट्स है, एन एलिमेंट्स है, तो एन लॉग एन आपका इधर ही लग गया। तो देखा है तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इसी के बराबर है। उसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या था, O of N log N ही तो था, क्योंकि आपने सॉर्टिंग करा था, राइट। और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी आपने ओ ऑफ एन लिया है, क्योंकि अलग से आपने एक अरे लिया था, ये रहा एक अलग से अरे लिया था ना जिसको आपने सॉर्ट किया। यहाँ पर भी टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी वही है, टाइम मेरा एन लॉग एन हो जाएगा और स्पेस मेरा ओ ऑफ एन हो जाएगा, क्योंकि मैं देखो यहाँ पर मैंने एन एलिमेंट्स डाले हैं, ठीक है, साइज एन है। तो अब देखो बहुत सिंपल हो जाएगा। हमने क्या किया, एक रिजल्ट अरे बना लिया, अ, ये मेरा रिजल्ट है ज़ीरो वन टू थ्री फोर, ठीक है। हाँ, ये एथलीट, ये सारे एथलीट्स हैं, zeroth athlete, first athlete and so on. तो देखो अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहला वाला स्कोर निकालूंगा, टॉप पर जो है वो हाईएस्ट स्कोर होगा, उसका पोजीशन क्या होगा, उसका मैं लिख देता हूँ, उसका पोजीशन होगा वन होगा, क्योंकि वो पहला बंदा है। तो पोजीशन इज इक्वल टू मैंने वन अभी लिख रखा है। तो पहला बंदा अभी पॉप हुआ, इसका स्कोर टेन है, किस इंडेक्स का था, किस प्लेयर का था, जीरोथ वाले प्लेयर का था। तो मैं जीरोथ वाले प्लेयर पर गया, मैंने देखा अच्छा ये पोजीशन वन वाला बंदा है, क्योंकि ये पहला बंदा है, तो मैंने इसको क्या दे दिया, गोल्ड मेडल दे दिया, ठीक है। अब इसके बाद जो भी बंदा आएगा मेरे हीप से, उसका रैंक क्या होगा, सेकंड होगा। तो मैंने देखो पोजीशन को प्लस प्लस करके सेकंड बना दिया। अब जो भी बंदा आने वाला है, क्योंकि वो दूसरे बंदा होगा, सेकंड रैंक वाला बंदा होगा, क्योंकि ये देखो डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्टेड है। तो अब आया मेरा नाइन कॉमा थ्री, ये सेकंड हाईएस्ट वाला नंबर है, ठीक है। पोजीशन देखो दो मैंने कर दिया है, और इसका स्कोर कौन से एथलीट का, थर्ड वाले एथलीट का। तो मैं थर्ड एथलीट के पास गया, सिंस ये पोजीशन सेकंड है ना इसका, तो सेकंड वाले को क्या मिलने वाला था, सिल्वर मेडल मिलने वाला था, सिल्वर मेडल दे दिया, ठीक है। और मैंने पोजीशन अब बढ़ा दिया कि अब थर्ड पोजीशन वाला बंदा आने वाला है, ठीक है। थर्ड पोजीशन वाला बंदा कौन है, एट कॉमा टू है, उसको मैंने पॉप कर दिया हीप से, ठीक है। एट स्कोर है, सेकंड थर्ड पोजीशन पर है ये बंदा, और इसका इंडेक्स टू है, मतलब सेकंड वाले एथलीट का है, ठीक है। तो वहाँ गया मैं और ब्रॉन्ज मेडल दे दिया उसको, ठीक है। इसके बाद पोजीशन फोर है ना, ठीक है, कौन आया, फोर कॉमा फोर आया, ठीक है। फोर कॉमा फोर, इसका स्कोर फोर है, कौन से एथलीट का था, फोर्थ वाले एथलीट का था। उसका पोजीशन कितना है, रैंक कितना है, चार है, तो मैं सिंपली यहाँ पर चार डाल दूंगा स्ट्रिंग बना के, ठीक है। उसके बाद थ्री कॉमा वन आया, ठीक है। और हाँ, इसको पाँच करना मत भूलना, पर रैंक तो बढ़ता चला जाएगा ना, ठीक है। पोजीशन ना बोल के यहाँ पर रैंक लिख दो, ठीक है। थ्री कॉमा वन है ना, इसका स्कोर थ्री है, और सिंस ये रैंक फिफ्थ है, मतलब पांचवा पोजीशन पर ये बंदा आया है, कौन सा एथलीट है, फर्स्ट वाला एथलीट है। मैं फर्स्ट एथलीट के पास गया और बोला कि भाई तेरा स्कोर रैंक जो है वो पाँच है, रैंक को ही स्ट्रिंग बनाकर देखो यहाँ पर डाल दिया, ठीक है, काफ़ी सिंपल अप्रोच है ये भी। तो ये हो गया हमारा अप्रोच टू। अब आते हैं अपने लास्ट अप्रोच में, उसके बाद तीनों को एक साथ ही कोड कर लेंगे क्योंकि छोटा सा प्रॉब्लम है, जल्दी से हो जाएगा। ओके, अब देखो आते हैं अपने लास्ट अप्रोच, अप्रोच नंबर थ्री में। आपको याद होगा अप्रोच नंबर वन में आपने क्या किया था, एक मैप लिया था, है ना, और उस मैप में आपने क्या स्टोर किया था कि जो भी स्कोर है वो किस एथलीट का था, है ना, एथलीट बोले तो किस इंडेक्स वाले एथलीट का था। ठीक है, तो मैप की बजाय आप अरे में भी स्टोर कर सकते हो। देखो कैसे, आप एक काम करो, पहले तो इस स्कोर वाले अरे में मैक्सिमम स्कोर कौन सा है, दस है ना, इससे ज़्यादा तो स्कोर आ नहीं सकता। तो आप एक काम करो, दस प्लस वन यानी कि ग्यारह साइज़ का एक अरे बना लो। देखो ग्यारह साइज़ का मैंने अरे बना लिया। ग्यारह साइज़ का क्यों बनाया, क्योंकि इसमें इंडेक्स जो है ना देखो टेन तक आ जाएगा, जो कि मेरा मैक्सिमम स्कोर है। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर मैक्स एलिमेंट निकाल लिया था, मैक्स स्कोर आप निकाल लेना, दस है ना, तो मैंने दस प्लस वन साइज़ का एक अरे बना लिया। ठीक है, और ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये रिप्रेजेंट देखो स्कोर कर रहा है, जो इंडेक्स है ना वो स्कोर है। ये दस स्कोर है, ये नाइन स्कोर है, ये एट स्कोर है, सेवन स्कोर है, सिक्स स्कोर, तो स्कोर है। और हर स्कोर जो है वो किस प्लेयर ने लाया था, याद करो अप्रोच वन में वही तो किया था, स्कोर वर्सेस एथलीट, कि किस एथलीट का वो स्कोर है। ठीक है, वो भी अब हम स्टोर कर लेंगे कि देखो ये जो टेन स्कोर है ये यूनिक होगा ना, सिर्फ क्वेश्चन में दे रखा कि हर स्कोर यूनिक है। किस एथलीट ने लाया था, इंडेक्स नंबर ज़ीरो एथलीट ने लाया था, तो मैंने यहाँ पर ज़ीरो स्टोर कर दिया। ठीक है, अब देखो यहाँ ध्यान दो, ये थ्री स्कोर है, तो मैं थ्री स्कोर पर गया, किस एथलीट ने लाया, इंडेक्स नंबर वन वाले एथलीट ने लाया। तो देखा जाए तो हम हर स्कोर का इंडेक्स स्टोर कर रहे हैं और कुछ नहीं। जैसे ये स्कोर एट है, उसका इंडेक्स टू है ना, तो टू स्टोर कर दिया। ये स्कोर नाइन है, उसका इंडेक्स थ्री है। ये स्कोर फोर है, उसका इंडेक्स फोर है। ठीक है, इंडेक्स फोर स्टोर कर दिया मैंने। यहाँ तक क्लियर है। और बाकी जगह क्या करोगे, माइनस वन डाल दो, minus one minus one minus one minus one minus one minus one. ठीक है, तो अब देखो आपके पास ये इन्फॉर्मेशन आ चुकी है कि maximum score, sorry maximum score नहीं, स्कोर क्या है और किस एथलीट का वो स्कोर था। ठीक है, अब मैं एक काम करता हूँ, रिजल्ट अरे बनाता हूँ। ये मेरा रिजल्ट अरे है ज़ीरो वन टू थ्री फोर. ठीक है, अब देखो ध्यान देना, हाईएस्ट स्कोर कहाँ पर दिखेगा आपको इस अरे में, ऑब्वियस सी बात है हाईएस्ट स्कोर यहाँ से दिखेगा, क्योंकि आपने हाईएस्ट स्कोर निकाला था और उतने ही साइज़ का अरे बना लिया था। ठीक है, तो हाईएस्ट स्कोर ये होगा, है ना, जो भी मेरा मैक्सिमम स्कोर है, तो मैं वहीं से स्टार्ट करूँगा। ठीक है, ठीक है, और मैं यहाँ पर रैंक नाम का एक वेरिएबल ले लेता हूँ कि जो पहला बंदा मुझे दिखेगा वो रैंक वन दिखेगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पर देखता हूँ क्या इसकी वैल्यू माइनस वन है, नहीं माइनस वन नहीं है, मतलब एक वैलिड वैल्यू है, है ना। तो देखते हैं स्कोर क्या था, टेन था, किस प्लेयर का था, जीरोथ वाले प्लेयर का था। तो मैं जीरोथ इंडेक्स पर गया और सिंस ये रैंक वन वाला बंदा है, पहला बंदा है, तो मैंने यहाँ पर डाल दिया गोल्ड मेडल।
अब इसके बाद जो भी बंदा मुझे मिलेगा उसका रैंक टू होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो मैं यहाँ पर आया, क्या ये माइनस वन के बराबर है? नहीं, माइनस वन के बराबर नहीं है, मतलब ये वैलिड वैल्यू है। तो इसका स्कोर नाइन था, किस प्लेयर का था? थर्ड वाले प्लेयर का। तो मैं थर्ड वाले इंडेक्स पर गया और इसको दे दिया, रैंक टू है ना, तो रैंक टू मतलब सिल्वर मेडल देना है इसको, ठीक है। यहाँ पर आया मैं, क्या ये माइनस वन के बराबर है? नहीं, माइनस वन के बराबर नहीं है। इसका स्कोर एट है, कौन से प्लेयर का था? टू प्लेयर का था, ठीक है। अच्छा हाँ, रैंक बढ़ाना मत भूलना, टू प्लेयर का था, तो टू इंडेक्स पर मैं, मैं गया, रैंक इसका थ्री है ना, तो थ्री वाले को ब्रॉन्ज मेडल मिलना चाहिए, ठीक है। ओके, अब रैंक को मैंने बढ़ा दिया फोर की, अब जो नेक्स्ट प्लेयर आएगा उसका रैंक फोर होगा। तो नेक्स्ट प्लेयर पर मैं आता हूँ, ये तो प्लेयर है ही नहीं, ये तो माइनस वन है, यानी कि स्कोर सेवन किसी ने किया ही नहीं था, तो इसको इग्नोर मारो, ये भी माइनस वन है, इसको इग्नोर मारो, ये भी माइनस वन, इसको इग्नोर मारो। यहाँ पर आ गए, स्कोर फोर है, ये माइनस वन के बराबर नहीं है, किस प्लेयर ने लाया था? प्लेयर नंबर फोर ने लाया था, ठीक है। तो इसका रैंक क्या होगा देखो, तो रैंक की वैल्यू जो भी है वो डाल देंगे, जो भी रैंक का वैल्यू है चार था। अब जो नेक्स्ट प्लेयर मिलेगा उसका रैंक क्या होने वाला है? फाइव होने वाला है। देखते हैं नेक्स्ट प्लेयर कौन है, नेक्स्ट प्लेयर ये है, है ना। आ, इसका स्कोर थ्री था और इसका कौन सा प्लेयर है? फर्स्ट वाला प्लेयर है। तो फर्स्ट इंडेक्स पर मैं गया, ठीक है, और इसका रैंक कितना है? फाइव है, तो फाइव डाल दिया मैंने, ठीक है। रैंक अब बढ़ा देते हैं सिक्स, बाकी और कोई प्लेयर है ही नहीं, सब खत्म हो गया, हमारा आंसर देखो आ चुका है, ठीक है। तो हमने कुछ इसमें किया नहीं है, बहुत फैंसी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत सिंपल सोल्यूशन है ये कि हमने मैप की जगह एक अरे यूज़ कर लिया, ठीक है। और सिंस हमें पता करना था कि कितना अरे का साइज़ होगा, तो मैंने मैक्सिमम स्कोर निकाल लिया, ठीक है, और उतना प्लस वन साइज़ का एक अरे ले लिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखा जाए तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी मेरा कितना हो जाएगा, ओ ऑफ जो भी मैक्सिमम स्कोर रहा होगा, है ना। देखो उतना ही स्पेस का ये मैंने अरे लिया है, ठीक है, और time complexity O of N हो जाएगा यहाँ पर। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। जल्दी से तीनों को कोड करते हैं और फिनिश करते हैं। तो चलो जल्दी से सारे अप्रोचेस से कोड कर लेते हैं। सबसे पहला अप्रोच ये था जिसमें हमें, हम क्या कर रहे हैं, हर एक स्कोर को स्टोर कर दे रहे हैं कि वो किस इंडेक्स पर किस प्लेयर का था, ठीक है। और रिजल्ट अरे ले लिया है, साइज़ भी ले लिया है। और देखो इस मैप में मैं क्या स्टोर करूँगा कि जो स्कोर है, स्कोर ऑफ आई जो है वो किस एथलीट का था, आईथ एथलीट का था, ठीक है, आईथ एथलीट का था। यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद मैंने क्या बोला था कि अब आप इसको सॉर्ट कर दो, sort begin of score, end of score, greater int, ठीक है। तो इससे क्या होगा, डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट हो जाएगा बेस्ड ऑन दी स्कोर. और कोई बात नहीं, अगर सॉर्ट हो भी गया तो मुझे हर एक स्कोर का इंडेक्स पता है कि वो किस एथलीट का था। देखो यहाँ पर मैंने मैप में स्टोर कर रखा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। For int I is equal to zero, I is less than N, आई प्लस प्लस, ठीक है। अब देखो ध्यान देना, इफ़ आई अगर इज इक्वल टू ज़ीरो है, मतलब ऑब्वियस है डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्टेड है, तो ये, अ, फर्स्ट रैंक वाला एथलीट है, उसको हमें क्या देना था, गोल्ड मेडल देना था ना। तो हम क्या करेंगे, अ, रिजल्ट जो है मेरा, रिजल्ट ऑफ उसके इस स्कोर, ये जो स्कोर है, जो भी स्कोर है किस एथलीट को मिलने वाला, वो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, athlete is equal to map से निकाल लेंगे स्कोर ऑफ आई, ठीक है। तो यहाँ से मैंने निकाल लिया कि ये जो स्कोर है, स्कोर ऑफ आई, वो किस एथलीट को मिलने वाला था, ए टी एच को मिलने वाला था। तो यहाँ पर मैंने result of A T H में मैंने दे दिया इसको गोल्ड मेडल, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। एल्स इफ अगर मेरा I is equal to is equal to one होता, ठीक है, मतलब ये सेकंड रैंक वाला बंदा है, है ना, तो सेकंड रैंक वाले बंदे को हमें क्या देना है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, सेम चीज़ कॉपी कर लेते हैं, उसको क्या देना है हमें, सिल्वर मेडल देना है, ठीक है। और इसी तरह अगर थर्ड रैंक वाला बंदा हुआ, I is equal to equal to two हुआ, मतलब थर्ड रैंक वाला बंदा है ये, तो हमें उसको क्या देना है, ब्रॉन्ज देना है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। और अगर ज़ीरो वन टू के बाद वाले जो प्ले स्कोर्स हैं, ठीक है, उनको हमको कुछ नहीं करना, सिंपली हमें क्या करना है, देखो जो भी उनका, अ, पोजीशन होगा उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके डाल देना है, ठीक है। टू अंडर स्कोर स्ट्रिंग, उनका पोजीशन क्या है, आई एथ है उनका पोजीशन, बट हमें जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग है तो आई प्लस वन एथ उनका रैंक होगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। रिटर्न रिजल्ट कर दो यहाँ पर, रन करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. अच्छा देखो यहाँ पर हमने ए टी एच डिफाइन नहीं किया कि किस एथलीट का स्कोर है, यहाँ पर ये मिस हो गया था ये लाइन, ठीक है। सबमिट कर लेते हैं directly, we should be able to pass all the test cases, indeed yes. अब हम लोग आ जाते हैं अपने, अ, सेकंड अप्रोच पर। तो देखो सेकंड अप्रोच में क्या था, मैंने क्या बोला था कि हम प्रायोरिटी क्यू में स्टोर कर लेंगे। अ, प्रायोरिटी क्यू हमारा कैसे डिफाइन करते हैं, अ, प्रायोरिटी क्यू, और याद करो प्रायोरिटी क्यू ऑफ इंटीजर नहीं, priority queue of pair store करेंगे ना, pair of integer comma integer, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये आपका पता क्या बन गया, बाय डिफ़ॉल्ट ये मैक्स हीप बन गया, मैक्स हीप ऑफ पेयर बन गया। पेयर का पहला एलिमेंट क्या होगा, स्कोर होगा, दूसरा एलिमेंट क्या होगा कि किस इंडेक्स का था, इंडेक्स बोले तो किस एथलीट का था, ठीक है। तो for int I is equal to zero, I is less than N, I plus plus. अब हम क्या करेंगे, मैक्स हीप में डाल देंगे सभी को, पी क्यू डॉट पुश, स्कोर ऑफ आई किस इंडेक्स का है, आईथ इंडेक्स का है, ठीक है। और बाई डिफॉल्ट ये सिंस ये मैक्स हीप है तो ऑटोमेटिकली स्कोर के बेसिस पे डिसेंडिंग ऑर्डर में वो सॉर्ट हो जाएगा हीप में, ठीक है। ओके, अब हम क्या करेंगे, जब तक हीप एम्प्टी नहीं हो जाता, पी क्यू डॉट एम्प्टी, तब तक हमें प्रोसेसिंग करते रहना है, ठीक है। और याद करो मैंने आपको बोला था कि हम यहाँ पर रैंक के लिए एक वेरिएबल रख लेंगे, int rank is equal to one, कि किस रैंक वाले बंदे को अभी हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर मैं इंडेक्स निकाल लेता हूँ सबसे पहले, P Q dot top dot, uh, second, है ना, और इंट कितना उसका स्कोर था, स्कोर की तो ज़रूरत नहीं है आपको, इंडेक्स से ही मतलब है, है ना, बस इंडेक्स से मतलब है। और ये बंदा रैंक वन वाला बंदा होगा क्योंकि ये पहला बंदा है अभी, ठीक है। और इसको पी क्यू डॉट पॉप कर दो इसको। अब मैं यहाँ देख लूँगा कि अगर हाँ रैंक अगर मेरा वन है तो ऑब्वियस सी बात है कि पहले तो इसका इंडेक्स मैंने निकाल रखा है आई डी एक्स, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, result of I D X में इसको मैं दे दूँगा गोल्ड मेडल, ठीक है। अगर else if rank is equal to equal to two होता तो, तो result of I D X मैं क्या देता उसको, सिल्वर मेडल दे देता। Else if rank is equal to is equal to three है तो result of I D X is equal to, sorry is equal to bronze medal दे देता, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं होता, रैंक वन टू थ्री के अलावा कुछ होता तो बड़ा सिंपल है, हमें कुछ नहीं करना है, अ, result of I D X जो भी उसका रैंक है उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके दे दो, ठीक है। यहाँ रैंक को हमने रैंक वन से स्टार्ट किया तो डायरेक्टली रैंक को डाल दिया, ठीक है, स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके। और हाँ, रैंक बढ़ाते चलना है क्योंकि अभी आपने पॉप किया ना, तो अब जो नेक्स्ट एलिमेंट आएगा उसका रैंक सेकंड होगा, उसके बाद जो एलिमेंट आएगा उसका रैंक थर्ड होगा, क्योंकि डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्टेड है ऑलरेडी प्रायोरिटी क्यू में चीज़ें, है ना। लास्ट में रिटर्न क्या करना है, रिजल्ट कर देना है। ओके, सबमिट करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. P Q dot push, अच्छा यहाँ पर सेमी कॉलन मिस हो गया था। Let's see if able to pass all the test cases, indeed yes. इसके बाद हम लोग आ जाते हैं अपने थर्ड अप्रोच पर। तो देखो थर्ड अप्रोच में मैंने आपको क्या बताया था कि मैं सिंपल सबसे पहले मैक्स एलिमेंट निकाल लूँगा, मैप की जगह मैं एक अरे यूज़ कर लूँगा, दैट्स इट। तो मैक्स एलिमेंट निकालने के लिए आप या तो फॉर लूप लगा लो या तो आप डायरेक्टली ऐसे मैक्स एलिमेंट निकाल सकते हो एक लाइन में, है ना। Max score asterisk max element begin score end score, but max score की जगह इसको एम ले लो, वेरिएबल छोटा ले लेते हैं, ठीक है। मैंने क्या बोला था कि मैं एक मैप बना लूँगा, ए आर आर नाम दे देते हैं उसका, ठीक है। उसका साइज़ दे देते हैं vector of int A R R, उसका साइज़ एम प्लस वन मैंने रखा था और स्टार्टिंग में सबको माइनस वन से इनिशियलाइज कर दिया, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो मैं क्या करूँगा, for int I is equal to zero, I is less than N, I plus plus, अब देखो ध्यान देना, ए आर आर में स्कोर ऑफ आई वाले इंडेक्स पर मैं गया और वो आईथ प्लेयर का था वो मैंने स्टोर कर दिया। तो देख रहे हो मैप की तरह काम कर रहा है ये, है ना। तो आप यहाँ अरे की जगह मैप ही लिख दो तो ज़्यादा ज़्यादा बेटर होगा। यहाँ पर एम पी लिख देते हैं मैप, है ना। तो देखो जाए तो हम क्या कर रहे हैं कि ये स्कोर किस एथलीट ने लाया था वो हम मैप में स्टोर कर ले रहे हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया? ओके, अब बहुत सिंपल है, for int I is equal to zero, sorry zero नहीं, लास्ट वाले से स्टार्ट करते हैं, एम से स्टार्ट करते हैं। I is greater than equal to zero, I minus minus, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो ध्यान देना, सिन, अ, यहाँ पर मैं रैंक भी लिख देता हूँ, int rank is equal to one. Obvious बात है जो पहला बंदा मुझे दिखेगा वो हाईएस्ट स्कोर वाला दिखेगा, क्योंकि देखो आई मेरे, मैं एम से स्टार्ट कर रहा हूँ, है ना, या एम से स्टार्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं आई ना लिख के एस लिख देता हूँ, एस मतलब स्कोर होता है ना, ये स्कोर पर मैं इटरेट कर रहा हूँ, ठीक है, ओके। अब, अब देखो ध्यान देना, सबसे पहले तो ये चेक कर लो कि भाई जो मेरा एम पी में एस वाले स्कोर पे इसका value not equal to minus one होना चाहिए, राइट। अगर माइनस वन है तब तो इग्नोर कर दो उसको, ठीक है। अब मैं निकाल लूँगा कि भाई कौन था एथलीट, कौन था, मैं एम पी ऑफ एस से निकाल लूँगा कि भाई ये एथलीट था, ठीक है, ओके। अब देखो ध्यान देना, मुझे इसका प्लेस डिसाइड करना है कि अगर अभी रैंक जो है मेरा वन है, ठीक है, तो मुझे क्या करना है, रिजल्ट ऑफ, अ, जो भी एथलीट है, ठीक है, उसका इंडेक्स मैंने स्टोर कर रखा था, वहाँ पर क्या डाल देंगे, गोल्ड मेडल। यहाँ तक क्लियर है। आप बेटर वेरिएबल का नाम रख सकते हो अपने कन्वीनियंस के हिसाब से। मैंने वेरिएबल का नाम कुछ ऐसा लिया है, एथलीट एस, जो भी आपको वेरिएबल सही लगता है वैसा आप कर सकते हो, ठीक है। और अगर रैंक मेरा एल सिर्फ टू होता तो यहाँ पर मैं क्या डालता, सिल्वर, ठीक है। एल सिर्फ रैंक अगर मेरा थ्री होता तो मैं क्या डालता यहाँ पर, ब्रोंज, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। और अगर ऐसा नहीं होता तो मैं रिजल्ट ऑफ एथलीट वाले इंडेक्स में क्या डालता, टू अंडर स्कोर रैंक, है ना, यहाँ जो भी उसका रैंक है, यहाँ तक क्लियर है। और जैसे ही यहाँ पर मैंने एक प्लेयर को प्रोसेस कर लिया है तो मैं यहाँ पर रैंक प्लस प्लस कर दूंगा, ठीक है, कि अब जो बंदा आया है उसका रैंक टू आने वाला है, उसका रैंक थ्री आने वाला है, एंड सो ऑन, ठीक है। लेकिन हाँ, ये सारा चीज़ इफ कंडीशन के अंदर होना चाहिए, क्योंकि देखो M P S not equal to minus one होना चाहिए, है ना, ठीक है। लास्ट में हमें क्या करना चाहिए, रिटर्न रिजल्ट कर दो, ठीक है। रन करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases, indeed yes. Submit करके देखते हैं। Great, we have pass all the test cases. कोई भी डाउट होता है raise in the comment section, I try to help you out. See you guys in the next video. Thank you.